तो ये है एक एच पी का सिक्सटी वन का MOTHERBOARD ब्रांडेड है। तो देखो इसके लिए एस एम पी एस भी अलग से हो, होना चाहिए, ठीक है। तो नॉर्मल जो एस एम पी एस होता है हमारा उससे काम नहीं बनेगा, क्योंकि इसका जो कनेक्टर है ये टोटली अलग है। मेन कनेक्टर इसका ये जो सिक्स पिन का है, फाइव पिन सॉरी, इस कितना पिन है, टू फोर फाइव, ये जो फाइव पिन का मेन कनेक्टर है ये कनेक्टर आपको चाहिए। तो नॉर्मल एस एम पी एस से भी ये कनेक्टर आप बना सकते हो, बस वायर का मिक्स करके अगर आपके पास जैक हो तो बना सकते हो, पर प्रॉपर अगर एग्जैक्ट एस एम पी एस हो तो काम करने में मतलब सेटिस्फेक्शन ज़्यादा आता है। तो देखो इस बोर्ड में थोड़ा सा प्रॉब्लम है, मतलब ऑन नहीं हो रहा है। तो ये पावर दिया, ये पावर दिया तो देखो ऑन हुआ एक बार, और डिबग कार्ड देख सकते हो लगा के रखा है, पर कोई भी कोड नहीं है, तो इसमें कोई कोड जनरेट नहीं हो रहा है, मतलब एक बार ऑन होके ऑफ हो रहा है। तो फिर से एक बार ट्रिगर देके देखते हैं, ये देखो एक बार ऐसे ऑन होता है फिर ऑफ हो जाता है। तो लगभग क्या हो सकता है अगर इसका वी आर एम सेक्शन हटा दूँ, ये ये कनेक्टर लगा हुआ है फोर पिन का, तो फिर से मैं चलाता हूँ तो अभी ये फैन नहीं घूमेगा, पर फिर भी सेम केस है, मतलब बिना वी आर एम के तो इतना ही चलेगा, पर वी आर एम डालने के बाद दिख रहा है क्या यहाँ पर, अब दिख रहा है। तो ये जो मैं वी आर एम डाल रहा हूँ इसके बाद भी अगर मैं ट्रिगर देता हूँ तो बस उतना ही चलता है। और डिबग कार्ड देख सकते हो, और एक बार चला के दिखाता हूँ, ये देखो कोई भी कोड नहीं है, बस दो लाइट यहाँ पर जल रहा है। तो बेसिकली इस टाइप के केस में क्या होता है, बोर्ड में कुछ ना कुछ शॉर्ट होता है। पहले आपको शॉर्ट हटाना है और देखना है पर्टिकुलर कहाँ पर शॉर्ट है, और नियर बाई वीआरएम सेक्शन में ही ये शॉर्ट आपको मिलेगा। हालांकि पेपर कैपेसिटर हो सकता है, मतलब पोलराइज्ड कैपेसिटर हो सकता है, और S M D non polarise capacitor भी हो सकता है। तो मैं थोड़ा सा देख लेता हूँ इसमें शॉर्टिंग कहाँ पर है एग्जैक्ट। तो वो जो शॉर्टिंग है उसको बस रिमूव करना है। ये सारा कनेक्टर हटा देता हूँ, ये कनेक्टर हटा दिया, इसको साइड कर दिया। तो अभी कैमरा को कैसे करूँ, एक सेकेंड होल्ड करो। तो अब ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं आएगा स्क्रीन पे। तो डिबग कार्ड हटा दिया। तो देखो वी आर एम सेक्शन के आसपास हम ट्रेस आउट करके देखेंगे, और क्यों देखेंगे, इस बोर्ड में लगभग लगभग सारा कंपोनेंट देख सकते हो। ये जो ये जो एस एम डी कैपेसिटर है मतलब बहुत ही ब्राउन कलर का हो चुका है, ठीक है। तो इनमें से लगभग एक शॉर्ट मिलेगा डेफिनेटली, पर कौन सा है अभी मुझे भी पता नहीं है और हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि मिलेगा। तो ये टोटल ये जो पोर्शन है, इस पोर्शन में थोड़ा सा चेकआउट कर लो। अगर शॉर्ट मिले तो ठीक है, मिलेगा तो डेफिनेटली, अगर ना मिले तो फिर अलग से देखेंगे, ठीक है। तो मैं आ, साथ में रह जाऊँ तो मैं बजर मोड पे लेके एक एक करके चेक कर लेता हूँ। तो नहीं है शॉर्ट, इसमें भी नहीं है, नहीं है, नहीं है। ये लग रहा था यही शॉर्ट होगा मेरे ख्याल से, इसका हालत बहुत ख़राब है, पर शॉर्ट नहीं है वो, नहीं है, नहीं है। इसमें बीप करेगा, इसमें बीप करेगा, ठीक है। ये नियर बाई सीपीयू का है तो इसमें भी करेगा, मतलब ओम्स आ रहा है, ठीक है। तो इधर दो है, नहीं है शॉर्ट, नहीं है, जीरो पॉइंट, अच्छा मुझे मिला एक, ठीक है, एक मुझे मिला है। तो यहाँ पर देख के भी लग रहा है ये शॉर्ट हो सकता है, देखो। तो मुझे जो शॉर्ट मिला है ये एक कैपेसिटर शॉर्ट मिला है, ठीक है। तो देख सकते हो, ये क्लियर देख सकते हो, यहाँ पर देख के ही गंदा लग रहा है, ठीक है, मतलब रास्ट वगैरह है और डस्ट भी है। पर्टिकुलर मुझे ये एक एस एम डी कैपेसिटर है जो मुझे शॉर्ट मिला। और मैं थोड़ा सा ये जो सरफेस है इसको क्लीन कर लेता हूँ पहले। अब एक बार चेक कर लेता हूँ फिर से। हाँ यही शॉर्ट है, ये देखो।
ये देखो ज़ीरो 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 पे कंटिन्यूटी पे <coughs> बीप कर रहा है। तो यही एक कंपोनेंट है, शॉर्ट है। तो अभी ये नहीं कि इसको रिमूव करने से बोर्ड रेडी हो जाएगा, ऐसा कुछ लॉजिक नहीं है। स्टेप बाय स्टेप देखना होता है बोर्ड को, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेप <coughs> मैंने पहले ही कहा इस टाइप के केस में शॉर्टिंग मिलेगा, ऑन होके ऑफ हो जाना। <coughs> तो इसको पहले रिमूव करेंगे, उसके बाद आगे का स्टेप देखेंगे, ठीक है। तो ये उठाने में मुझे बहुत दिक्कत करना पड़ेगा, दिक्कत होगा मुझे, क्योंकि ये जो ब्रांडेड बोर्ड का जो पीसीबी है इसमें जो शोल्डर यूज़ होता है ये बहुत ही खतरनाक, मतलब स्ट्रॉन्ग बिल्ड क्वालिटी का। तो ये इतना आसानी से मतलब पीसीबी से उठता नहीं है। और अभी तो आज तो बहुत ठंड है, एसएमडी भी मतलब हीट ठीक से नहीं हो रहा, प्रॉपर हीट नहीं हो रहा एसएमडी भी। मतलब आज नहीं, ये जब तक विंटर रहेगा तब तक ऐसा प्रॉब्लम आएगा उतना दिन। पर नॉर्मल एसएमडी अगर होता, क्विक का नॉर्मल वाला जो होता है हज़ार बारह सौ का, वो एसएमडी बहुत अच्छा काम करता है। जब मैं यूज़ करता था, मैं भी यूज़ करता था, तो तब क्या है ना, ये सब मतलब दो तीन सेकंड में उठ जाता था। तो अभी ये बहुत टाइम ले लेता है। कभी कभार लगता है कि वो सेट करूँ पास में, ये जो ठंड का सीजन है, सीजन तक उस एसएमडी से काम करूँ, क्योंकि उसका ये बाएं हाथ का काम है उठाने का। तो ये मैं एक सेकेंड इसको उठाना पड़ेगा। आप लोग दूर से देखो, मैं इसको रिमूव कर लेता हूँ, मैं फिर पास से दिखाता हूँ, ठीक है। चलो हो गया भाई, ये रख दिया, पर इतना जल्दी हो जाएगा मुझे भी पता नहीं था। तो अभी देखो ये है वो कंपोनेंट हमारा। एक सेकंड भाई, गिर मत जा। तो अभी एक बार चेक कर लेता हूँ फाइनली कि सच में ये शॉर्ट है या फिर, तो इसके ऊपर रखता हूँ, नहीं तो ग्राउंड ले लेगा।
इस साइड हाँ ये शॉर्ट है, ये हंड्रेड परसेंट शॉर्ट है। तो अभी सरफेस पे देखेंगे थोड़ा सा, ये देखो पीसीबी पे देख लो, ये कैपेसिटर यहाँ पर प्लेस था, ये देखो शॉर्ट चला गया, देख पा रहे हो कि ये देखो शॉर्ट नहीं है अभी, तो यहाँ पर शॉर्ट था ये कैपेसिटर, ठीक है। मैंने कहा था कि इस टाइप के केस में आपको एसएमडी में कैपेसिटर शॉर्ट मिलेगा, अगर ऐसे ऑन होके ऑफ हो रहा है तो। तो अभी पॉज कर लेता हूँ, फिर से इधर ये कैपेसिटर को यहाँ पर रखता हूँ, ठीक है। और एक सेकेंड, मुझे फ़ोन को ऐसे घुमा लेना है एक बार, अब ठीक है। तो अभी फिर से मैं पावर डालता हूँ इसको। कैसे था बोर्ड, अच्छा ऐसे था, ऐसे करना पड़ेगा। और ये गया सिक्स पिन, ये गया फाइव पिन कनेक्टर, ये गया फाइव पिन कनेक्टर, और ये गया हमारा सीपीयू का सप्लाई और फैन का कनेक्टर। तो इससे ज़बरदस्त लगा देता हूँ। और अभी मैं एक बार पावर दे के देखता हूँ इसमें क्या होता है। ऑन होके ऑफ, ट्रिगर दे के देखता हूँ। नहीं, देखो मैंने कहा था ना, अभी भी इसमें कुछ ना कुछ शॉर्ट है, पर क्या हो सकता है इसका शॉर्ट। अभी भी इसमें शॉर्टिंग है। तो ये शॉर्ट तो मैंने हटाया। अभी सीपीयू को एक बार खोल कर डिस्कनेक्ट कर लेता हूँ। इसका फ्रंट पैनल सेम कंडीशन पे ही चल रहा है बोर्ड अभी भी।
सेम कंडीशन पे बोर्ड चल रहा है। एक सेकंड होल्ड करो थोड़ा सा। सो बेसिकली देखो कम से कम एक घंटा लगा मुझे इस बोर्ड को सॉल्व करने में, तो ये सॉल्व हुआ है। तो उतना टाइम में लेके वीडियो बनाता तो बहुत लॉन्ग हो जाता। तो अभी देखो डिबग कार्ड में कोड आया है और डिस्प्ले भी है, पर डिस्प्ले भी आ चुका है और कीबोर्ड पे कीबोर्ड लगा के रखा है, कीबोर्ड पे भी लाइन आ चुका है। ये कीबोर्ड देखो लगा के रखा है। तो मैं थोड़ा सा बता देता हूँ कहाँ पर और भी प्रॉब्लम था। तो ये बेसिकली इसका सीपीयू वीटीटी बन नहीं रहा था, जिसके वजह से ये चल के बंद हो रहा था। और शॉर्ट कहाँ था देखो, शॉर्ट था इसका, मैं एक्सप्लेन करता हूँ और एक बार मैं देख लेता हूँ ठीक है कि नहीं, ठीक है। तो इतना टाइम मैं इसके ऊपर काम कर रहा था, तो अभी इतने टाइम में काम करता तो बहुत लॉन्ग हो जाता वीडियो। तो एक बार फिर से ऑफ कर दिया और डिबग कार्ड तो लगा हुआ है, फिर से पावर डालता हूँ। तो अभी डिबग कार्ड को फॉलो करो और मैं ट्रिगर देता हूँ बोर्ड को। ये देखो ले लिया और ये देखो कोड तो जनरेट नहीं हो रहा है, तो इसमें टीपीएम पोर्ट नहीं है इस स्लॉट में। तो डिस्प्ले देखो आ जाए, ये देखो आ चुका है, ठीक है, डिस्प्ले आ चुका है। और इसका प्रॉब्लम हो रहा था, थोड़ा सा देख लो पहले, मैं बता देता हूँ। और बहुत टाइम लगा इसे ढूंढने में। तो ये देखो ये है इसका वीटीटी का सप्लाई, जो कि हमारा कम कैपेसिटर ख़राब कहाँ पर था। तो इसे ऑफ करके दिखाता हूँ एक सेकेंड। तो इस बोर्ड में, ब्रांडेड बोर्ड में मतलब अलग कॉन्सेप्ट होता है, टोटली कॉन्सेप्ट अलग है। तो इसके ऊपर काम करना मतलब दिमाग का माँ बहन करना। तो इसलिए मैंने वीडियो पॉज करके रख दिया था, क्योंकि मुझे भी पता था अगर ये हो नहीं रहा है तो लेट बहुत डिले हो जाएगा। तो देखो हमारा जो कैपेसिटर हमने शॉर्ट रिमूव किया था, तो ये है, ये वाला पोर्शन था हमारा, ठीक है। ये देखो यहाँ से एक फॉल्टी कैपेसिटर मैंने रिमूव किया था, वो कैपेसिटर है ये वाला। ये देखो ये वाला कैपेसिटर जो मैंने निकाला था, और इसे देख के लग रहा है ये ख़राब हो चुका था, तो इसके वजह से शॉर्ट तो पहले था, बोर्ड तो पहले शॉर्ट था, ये देखो। और इसके बाजू में एक आईसी है, ये आ, किस काम पे लगता है मुझे पता नहीं, और इसका मॉडल नंबर क्या है मैंने देखा भी नहीं है, पर इस आईसी इसका वीडीडी जनरेट करता है, जो कि वन वोल्ट सप्लाई इस कैपेसिटर होके आता है और ये इस मॉसफेट से कंट्रोल होके फिर सीपीयू पे जाता है, फिर जाके ये बोर्ड रनिंग होगा। तो ये कैपेसिटर शॉर्ट जब हुआ था तब यहाँ पर बोर्ड में टोटली रस्ट था, डस्ट था और रस्ट था, दोनों ही था। तो कैपेसिटर के साथ ये जो आईसी है ये मतलब ट्वेंटी पिन का आईसी है। नहीं नहीं ट्वेंटी पिन नहीं, एक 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 सेकेंड, एक, दो, तीन, चार, ये सिक्सटीन पिन का आईसी है। सिक्सटीन पिन का आईसी है ये। तो ये जो आईसी है इसके, ये हटा देता हूँ एक सेकेंड। इसके इस साइड में टोटली मतलब मिट्टी भरा था इस साइड में, ठीक है। यहाँ पर ये जो पोर्शन देख रहे हो, एक दो तीन, एक दो तीन चार नंबर, ये चार पिन टोटली मिट्टी से भरा हुआ था, बट दिख नहीं रहा था। तो मैंने भी नोटिस नहीं किया, मैंने सम, समझ रहा था कि इस ये एक मॉसफेट है इस साइड और इस साइड में पिन है इसका। तो मैंने ठीक से देखा, इसको क्लीन किया तो मुझे देखा कि ये एक आईसी है जो कि ये वन वोल्ट सप्लाई देता है। अभी मैं दिखाता हूँ इसको। और ये सप्लाई मिल नहीं रहा था, इसलिए ये बोर्ड ऑन ऑफ हो रहा था। और पहले जो ऑन ऑफ हो रहा था ये कैपेसिटर की वजह से हो रहा था, पर कैपेसिटर निकालने के बाद भी ये हो रहा था। तब मैंने देखा, मैंने अच्छे से बोर्ड को क्लीन किया, थोड़ा सा ड्राई हीट किया इसके अंदर जब तक पॉज था वीडियो, फिर भी नहीं हुआ। तब मुझे यहाँ पर थोड़ा सा अच्छे से इंस्पेक्शन करने के बाद मुझे दिखा कि ये जो आईसी है एक साइड का चारों पिन मतलब आ, मिट्टी था, यहाँ पर कुछ धूल मिट्टी था, डस्ट वगैरह। तो उसको मैंने प्रॉपर क्लीन किया और अच्छे से हीटअप किया इसको पेस्ट डाल के। उसके बाद ये बोर्ड ऑन हुआ है और डिस्प्ले भी आया है। और कस्टमर का कहना था इसका रैम का इरोर है, ठीक है, रैम का इरोर था, मतलब बार बार बीप कर रहा था रैम का। तो रैम का इरोर भी इस कैपेसिटर के वजह से ही आ रहा था। जब मैंने रिमूव किया उसके बाद से मुझे एक बार भी रैम का इरोर नहीं मिला, डायरेक्टली डिस्प्ले आ गया। तो फिर से एक बार ऑन कर लेता हूँ बोर्ड को और वोल्टेज को दिखाता हूँ। ये कर दिया मैंने बोर्ड को ऑन। तो अभी देखो डिबग कार्ड में प्रॉपर एलईडी आ रहा है, ठीक है। और मल्टीमीटर थोड़ा सा फॉलो करो दूर से ही। ये डिस्प्ले आ चुका है, ठीक है, मैं दिख रहा हूँ मॉनिटर पे आ चुका है डिस्प्ले। तो ये देखो, ये है इसका सीपीयू वीटीटी, जो मॉनिटर फॉलो करो मल्टीमीटर, ये देखो 1.16, ये मिसिंग था। ये मैंने जब चेक कर रहा था तो ये मुझे मिल नहीं रहा था। उसके बाद मैंने इस आईसी को अच्छे से आ, मतलब पेस्ट डाल के तो रिफ्लो किया तो ये बन गया, आईसी वर्क करने लगा है, प्रॉपर काम कर रहा है आईसी। तो यहाँ पर जब वोल्टेज मिला तो सीपीयू हीट होना चालू हुआ। उसके बाद एक ही बार मैंने ट्रिगर दिया तो बोर्ड ऑन हो गया। और ऐसा ही होता है, देखो ब्रांडेड बोर्ड का आ, मतलब इसका तो सिमेटिक प्रॉपर नहीं मिलता है, कभी कभार मिल भी जाता है, पर ये ढूंढ ढूंढ के काम करना होता है। तो बेसिकली कॉन्सेप्ट मैंने दिखाया, ऐसा अगर हो रहा है फर्स्ट टाइम जो मैंने दिखाया बोर्ड, तो ऐसा अगर हो रहा है तो आप मान के चलो आपका नियर बाई वीआरएम में इस पोर्शन में कुछ ना कुछ शॉर्ट है, हंड्रेड परसेंट शॉर्ट मिलेगा आपको। आप अगर अच्छे से ढूंढोगे तो मिलेगा ही मिलेगा। और वो शॉर्ट रिमूव करने के बाद भी अगर ऐसा होता है, इस टाइप के मतलब ऐसे टाइप के बोर्ड अगर होते हैं तो बोर्ड को ध्यान से देखो। तो इस बोर्ड का अलग साइड में भी ये पोर्ट है, ब्रांडेड बोर्ड ऐसा आता है, स्क्वायर में भी आता है कुछ कुछ। तो आ, क्या है, आपको अच्छे से चेक करना होता है इसका वीडीटी बन रहा है कि नहीं। अगर वीडीटी मिसिंग हो जाएगा तो भी ऐसा कुछ होगा। तो ये देखो फिर से डिस्प्ले आया है और एक बार मैं रीस्टार्ट कर देता हूँ। एक बार रीस्टार्ट हो जा भाई। हाँ एक बार रीस्टार्ट हुआ है, ऑन हो जा भाई, फिर से ऑन हुआ है। तो ये देखो कोड का कुछ चेंज नहीं हो रहा है, पर डिस्प्ले आ जाएगा अभी। ब्लू हुआ है लाइट मॉनिटर पे, ये देखो आ गया। ठीक है, तो एफ वन मांग रहा है, तो कीबोर्ड प्रेस है, एफ वन डाल दिया मैंने। और देखते बास पे घुसते कि नहीं क्या होता है। तो क्या था मैंने देखा भी नहीं था, एफ वन पे क्या मांग रहा था। ये फिर से रीस्टार्ट हुआ है बोर्ड और डिस्प्ले गया है इसका, फिर से आया है। तो एक बार पढ़ लेता हूँ क्या बोल रहा है। अच्छा एफ वन टू बूट, अच्छा बूट मांग रहा है। ठीक है, तो ये प्रॉपरली हार्ड ड्राइव कनेक्ट कर देंगे तो हो जाएगा काम। तो सक्सेसफुल रिपेयर हो चुका है। तो वीडियो बस इतना ही है। तो बेसिकली थो, थोड़ा छोटा मोटा कुछ शॉर्ट था इस बोर्ड में, ज़्यादा कुछ नहीं था। और थोड़ा सा ड्राई हीट किया, एक प्रॉपर आईसी जिसको करना था उसको ही किया और बन गया बोर्ड। और मैंने एक दफ़ा टोटल पूरा बोर्ड को किया था क्योंकि इस बोर्ड में बहुत डस्ट था इसलिए, और क्लीन किया। और एक आईसी को पर्टिकुलर मैंने ये जो आईसी है इसको हीटअप किया पेस्ट डाल के, तो बन गया हमारा वीटीटी और चालू हो गया। तो वीडियो बस इतना ही है, मिलते हैं किसी नेक्स्ट केस स्टडी पे। तब तक के लिए लव you all, जय हिंद।